हे गाइस नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का इस वीडियो में। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। तो CSIR ने जो है अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और जिसके लिए आप काफ़ी दिनों से इंतजार करते हैं और ये नोटिफिकेशन जो है C S I R N T A dot A C dot in की वेबसाइट पे जो है अवेलेबल है, जो आपकी जाके देख सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें C S I R N T A dot A C dot in के वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से पोर्टल नजर आएगा। यहाँ से जाके आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में जो पब्लिक नोटिस जारी किया गया है उसे आप देख सकते हैं। साथ में कुछ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन वगैरह अगर डाउनलोड करना है तो वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। 2024 का, याद रहे कि 23 का मत करना, नहीं तो उसमें कई सारे चेंजेस जो हुए हैं वो आपको पता नहीं चलेंगे। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जो है पहले, अगर आपने पहले ही जो है वो रजिस्टर कर रखा है तो आप लॉग इन करके काम कर सकते हैं। अदरवाइज जो है वो आप रजिस्टर करेंगे पहले और रजिस्टर करने के बाद जो है फिर यहाँ से application number and so on भर के फिर फॉर्म को फिलअप करेंगे। डिटेल चीज़ों के लिए जो है वो आप इंफॉर्मेशन ब्रोशर पे विजिट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि इंफॉर्मेशन क्या-क्या दिया गया है बेसिक तौर पे इन द केस ऑफ जो है CSIR के नोटिस में और क्या चेंजेस जो है वो इस बार आए हैं, उसके लिए हम यहाँ पे जुड़े। तो लेट्स डिस्कस दैट वन. कुछ पॉइंट्स के ऊपर बात कर लेते हैं। तो जैसे जब आप बात करते हैं, पहले तो मैं पब्लिक नोटिस की बात करूं तो व्हेन यू सी दैट, तो जरा आप ऑब्जर्व करिएगा यहाँ पे। तो ये पब्लिक नोटिस जो जारी किया गया है वो 1 मई को जारी किया गया है और 1 मई को जो है अभी इस नोटिस को जारी करके इसमें बताया गया है कि जो submission of online application form है वो स्टार्ट हो रहा है 1 मई से लेके और 21 मई तक जो है, जो है आप इसको भर सकते हैं। मतलब विंडो काफी कम दिया गया है। अगर कई सारे बच्चे कहेंगे कि इस जनरली क्या होता है कि विंडो को थोड़ा ज्यादा दिया जाता था, एक महीना डेढ़ महीना दिया जाता था, लेकिन जो विंडो है वो थोड़ा सा कम कर दिया गया है। मतलब आप 20-21 दिन में ही आपको जो है फॉर्म भरना है, ये आप दिमाग में रखे रहे। साथ ही में जब बात करेंगे तो आपके पास जो लास्ट डेट पेमेंट फी का है वो 22 से लेके 23 को दिया रख-, दिया गया है, यानी 22-23 के बीच तक आप कर सकते हैं, ग्यारह बज के पचास पी एम यानी रात 12 बजे से पहले। करेक्शन विंडो जो ओपन होगा वो 25 और 27 मई को ओपन होगा। 25 से 27 मतलब उनके दौरान 25, 26, 27 के दौरान आप अगर कोई गलती किए हैं एग्जामिनेशन फॉर्म में तो उसे आप करेक्ट कर सकते हैं और करेक्ट करके जो है फिर सुधार सकते हैं। साथ में एक काफी इंपॉर्टेंट जो है डेट ऑफ एग्जामिनेशन को लेके काफी वो हुआ था कि जून में कब एग्जाम होगा कब नहीं होगा। तो जो एग्जामिनेशन का डेट मेंशन किया गया है वो है 25, 26 और 27 को, यानी 25, 26 और 27 जो जून है एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट किया जाएगा। लगभग ये वीकेंड नहीं है, याद रहे कि ये जो वीक डेज है यानी लगभग आई थिंक ट्यूसडे, वेंसडे या थर्सडे या जो है ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे के आसपास जो है वो डेट पड़ रही है। तो आप इसको देख लीजिएगा कि जो है इसमें कौन सा एग्जामिनेशन। कई सारे बच्चे जो है वो कह रहे हैं icar का एग्जामिनेशन जो है 26 को है, 26 जून को। तो ऑब्वियस सी बात है, हो सकता है कि icar का एग्जामिनेशन 26 को हो तो CSIR का एग्जामिनेशन 26 को ना हो। वो एग्जामिनेशन या तो 25 को होगा या तो 27 को होगा। और जनरली जो है CSIR का एग्जामिनेशन में जो लाइफ साइंस होता है वो पहले पड़ता है, तो मोस्ट प्रोबेबली इन तीनों डेट्स में से मैं प्रेडिक्ट करके चल रहा हूं 25 को।
और बाकी CSIR जो है इसको बाद में डिटेल किस दिन लाइफ साइंस पड़ेगा वो बता देगा। एक और जो है काफी दिनों से डिस्कशन का मुद्दा बना हुआ था, तो बना हुआ था कि एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, तो वो मुद्दा जो है वो बेसिक तौर पे अब रिजॉल्व हो चुका है कि एग्जामिनेशन कंप्यूटर बेस्ड होने वाला है, यानी कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन होने वाला है, ऑफलाइन एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है। तो इसके लिए ज्यादा अब कंफ्यूजन जो है मत रखिएगा, क्लियर कर लीजिएगा। ड्यूरेशन वही 180 मिनट था, objective type with MCQs questions ही आने वाले हैं और एग्जामिनेशन का जो मीडियम है वो बाईलिंगुअल ही रखा गया है, मतलब इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आएगा। एग्जामिनेशन की जो कैटेगरीज पहले भी थी वही कैटेगरीज अब भी हैं। पांच subjects, chemical, earth, atmospheric, ocean, planetary का एक है, life science and mathematical sciences and physical sciences. इनके बारे में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो C S I R net dot N T A dot A C dot in पे जाके देख सकते हैं या N T A dot A C पे देख सकते हैं। ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके अलावा कुछ और बेसिक चीजों को यहाँ पे रखा गया है। जब आप देखोगे तो कुछ जैसे डिटेल कोर्सेज, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये सब आपको इंफॉर्मेशन ब्रोशर में मिलेगा। और कहीं ना कहीं अगर आपको अप्लाई करना है तो आप किस वे में करेंगे, आप करेंगे यहाँ पे ऑनलाइन वे में। ऑफलाइन जैसा कोई भी एप्लीकेशन का मोड अब नहीं रखा जाता। तो ऑनलाइन जैसा कि अगर आप जानते हैं और नहीं भी जानते हैं तो आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, लाखों वीडियोस मिल जाएंगे जिन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे भरना है वो सिखाया है। क्योंकि आजकल स्पून फीडिंग के जमाने में everything is available on into on to the YouTube, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। और अगर कोई दिक्कत परेशानी होगी तो आप हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर है, हमारी ईमेल आईडी है, उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपको हेल्प करेंगे। और हम हेल्प करने के बजाय आप यहाँ पे C S I R N T A को भी परेशान कर सकते हैं। ये उनकी जो है ईमेल आईडी दी गई है, साथ में जो है उनका हेल्पलाइन नंबर दिया गया है। भाई हमसे ही क्यों पूछना है, आप यहाँ से भी पूछ लो, ठीक है। हेल्पलाइन नंबर CSIR NTA से भी पूछ सकते हो और साथ में जो है आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो, तो वो भी आपको हेल्प करेंगे अगर कोई भी डाउट होगा तो। तो ये रही बात बेसिक जो है, अगर हम चर्चा करें तो दिस इज द इंफॉर्मेशन, ये दिया गया है आपको एप्लीकेशन वाले पब्लिक नोटिस में। अब इंफॉर्मेशन जो है बुलेटिन की बात कर लेते हैं और इसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन को जो रखा गया है जरा देखिए। तो ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन आपको वेबसाइट पे मिल सकता है, जो मैंने आपको बताया था कि कैसे जो है चीजों को आप जाके देख सकते हो। और इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में काफी कुछ आपको दिया गया होगा जो आप देख सकते हैं। और ये सारे अलग-अलग chapters, eligibility criteria, details and so on जो आप विजिट करेंगे। अब मैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजों की बात कर लेता हूं। सबसे पहले एक बार फिर से रिवाइज करा दूं कि भैया आपके पास जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाला पंगा है, यानी कि कहीं ना कहीं एक जो है मई से 21 मई, फिर से ध्यान देना, लगभग लगभग मोटा मोटी 20 दिन आपके पास बचा हुआ है, फटाफट भर लेना है फॉर्म। और जो सक्सेसफुल ट्रांजेक्शन, ट्रांजेक्शन के लिए डेट रखा गया है वो 22 से 23 रखा गया है। इसके बाद एक अच्छी चीज यहाँ पे देखने को ये मिली भैया, कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे बाकी चीजें, correction window, city information slip, उसके बारे में इंफॉर्मेशन या चीजें जो है रखी गई हैं। आप इनको ऑब्जर्व करेंगे तो आपको देखो ये सारी चीजें जो है शो की गई हैं। चलो अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो 25 मई से 27 मई जो मैंने क्या बोला था करेक्शन विंडो ओपन होने का, वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। बाकी चीजें जो है बाद में बताई जाएंगी और बाकी मैंने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में शो किया था। अब चीजें यहाँ पे कुछ इस तरीके से आती हैं कि जब हम चर्चा करते हैं तो ध्यान रखने की कोशिश करिएगा कि हियर दैट सम इंफॉर्मेशन जो मैं आपको डिस्कस करूं तो पहला एक मेजर जो चेंज नजर आया है वो कैटेगरी में नजर आया। इससे पहले जो CSIR में चेंजेस, मतलब CSIR में जो एग्जाम होता था उसमें JRF और LS दो ही कैटेगरी को रखा गया था और एक जिसमें आप जूनियर रिसर्च फेलोशिप और एक LS वाली कैटेगरी, लेकिन इसको थोड़ा सा हटा के चीजों को थोड़ी सी और बेहतर तरीके से की गई है। अब इसमें क्या किया गया है जरा ध्यान दीजिएगा। तो इन दिस पर्टिकुलर केस तीन कैटेगरी को जो है वो मेंशन किया गया है, एक है कैटेगरी 1, एक कैटेगरी 2 और एक कैटेगरी 3 है। कैटेगरी 1 की बात की जाए तो कैटेगरी 1 में अवार्ड फॉर द JRF या award of JRF and appointment as assistant professor, मतलब ये JRF और असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों के लिए होगा, इसमें क्वालिफाइड जो बच्चे करेंगे कैटेगरी 1 में। और कैटेगरी 2 में appointment as assistant professor and admission to the PhD, मतलब आप इसमें अगर कैटेगरी 2 में क्वालिफाई करेंगे तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एलिजिबल हैं और पीएचडी में एडमिशन के लिए भी एलिजिबल हैं। और कैटेगरी 3 में सिर्फ और सिर्फ आप पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे पहले जो एग्जामिनेशन या जो रिजल्ट डिसाइड होता था वो JRF और लेक्चररशिप की बात हो रही थी, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज देखने को मिला है इस बार एग्जामिनेशन में कि कैटेगरी 1 में अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आप पीएचडी में एडमिशन तो ले ही सकते हैं, लेकिन पीएचडी के साथ साथ आपको फेलोशिप भी मिलेगा, जूनियर रिसर्च फेलोशिप यानी पैसा मिलेगा, और साथ में अगर आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो भी आपके लिए वो हेल्प करेगा। कैटेगरी 2 में आप पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं और जो है असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकते हैं, या उसके लिए अपॉइंटमेंट आप जो है उसको यूज कर सकते हैं अपॉइंटमेंट लेटर के लिए, या जो भी चीजें आपको फ्यूचर में करनी है अगर असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो। लेकिन इस केस में आपको फेलोशिप नहीं मिलेगा। इसको थोड़ा सा स्पेसिफाई किया गया है कि अगर आप JRF की बात करो, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, फेलोशिप का मतलब सीधी शब्दों में बात किया जाए तो पैसा, जो कि आपको सिर्फ कैटेगरी 1 वाले जो है क्वालिफाइड स्टूडेंट्स को मिलेगा, दूसरे और तीसरे वाले को कोई भी फेलोशिप नहीं मिलने वाली है junior research fellowship. Assistant professor के लिए एलिजिबिलिटी आप अगर पहले या दूसरे में किसी दोनों कैटेगरी में क्वालिफाई करेंगे तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है, और पीएचडी के लिए आप तीनों केसेस में एलिजिबल है। याद रहे कि पीएचडी डिग्री या पीएचडी एक डिग्री या पीएचडी में एडमिशन के लिए आप इसमें से किसी भी कैटेगरी में क्वालिफाई हो आप इसका यूज कर सकते हैं। उसमें से फेलोशिप सिर्फ और सिर्फ कैटेगरी 1 वाले बच्चों को मिलेगी। तो जैसा dbt में एक कैटेगरी 1 कैटेगरी 2 हुआ करता था विथ फेलोशिप विदाउट फेलोशिप वाला पंगा था, वैसा ही लगभग यहां पे भी पंगा आ गया कि कैटेगरी 1 और में ही जो है वो आपको फेलोशिप मिल रही है पीएचडी एडमिशन के लिए और कैटेगरी 2 और 3 वालों के लिए नहीं मिल रही। तो एक बार फिर से देख लीजिएगा, तीन कैटेगरीज की गई है। कैटेगरी 1 वाले जो है, कैटेगरी 1 वालों को क्या मिलेगा, JRF, असिस्टेंट प्रोफेसर, पीएचडी तीनों मिलेंगे। कैटेगरी 2 वाले को असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी एडमिशन इसकी एलिजिबिलिटी मिलेगी। 3 वालों के लिए सिर्फ और सिर्फ पीएचडी में एडमिशन की एलिजिबिलिटी मिलेगी, JRF और असिस्टेंट प्रोफेसर की एलिजिबिलिटी नहीं है। तो ये चीजें जो है दिमाग में रख लीजिएगा। इस बार थोड़ा सा हो सकता है कि बिकॉज कैटेगरी थोड़ी बड़ी है, तीन कैटेगरीज गई हैं, सीट्स में भी थोड़ा बहुत बढ़ेगा, ऑब्वियसली बात है जब कैटेगरीज को ऐसे रखा गया है तो चांसेस ऑफ सिलेक्शन और पीएचडी में एडमिशन लेने का थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो मेहनत करेंगे तो आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इन सब के अलावा कुछ और मेजर चेंजेस जो है वो किए गए हैं। कौन कौन से मेजर चेंजेस की बात कर लेते हैं फटाफट देखिएगा। तो एक जो है यहाँ पे मेजर चेंजेस एज के ऊपर किया गया है। There is like pattern of question है, पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन में कोई भी ज्यादा मेजर चेंजेस नहीं है, जैसा पहले था वैसा अभी भी है। There is no major changes in this category, examination pattern, negative marking, सब कुछ जैसा पहले था वैसा ही है। और लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज आई थी वो है ये अपर एज लिमिट, ठीक है। तो इस चीज को जरा ध्यान दीजिएगा। अपर एज लिमिट जो कि जेआरएफ जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए पहले 28 साल हुआ करता था, अब वो बढ़ा के 30 साल कर दिया गया है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं और अगर आप CSIR का एग्जाम देना चाहते हैं, लेकिन अगर आप इस वजह से नहीं दे पा रहे थे या नहीं दे रहे थे कि मेरी एज तो बाहर हो गई है, आउट ऑफ लिमिट हो गई है, या मैं उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंडर फॉल ऑफ नहीं कर रहे हैं, तो हमें क्या करना है, एक बार चेक कर लेना कि भाई 30 साल से कम है तो एक बार दे सकते हो, ठीक है, ये कैलकुलेट कर लेना। इसके अलावा फाइव, फाइव ईयर का रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया गया है उनके लिए जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के जो है कैंडिडेट्स होंगे, और साथ में जो SC ST PWD third gender category के लिए है, and also for the women applicants. मतलब कुल मिला जुला के जो है एज बढ़ाई गई है 2 साल, और ये ज्यादातर फायदा जो है 30 प्लस 5 35 साल हो गया। तो अब आप 35 साल तक अगर हैं तो भी आप ये जो है एग्जामिनेशंस दे सकते हैं। लेकिन याद रहे कि ये किसके लिए कैटेगरी रखी गई, जेआरएफ के लिए। मतलब जो आप इस कैटेगरी 1, कैटेगरी 2, कैटेगरी 3 जो मैंने अभी लिस्ट दिखाई थी उसमें ये कैटेगरी 1 के लिए है। बाकी अगर कैटेगरी 2 और कैटेगरी 3 की बात की जाए तो उसमें भी चीजों को मेंशन किया गया है, जरा ध्यान दीजिएगा। तो जब आप यहां पे देखेंगे तो हियर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और एडमिशन टू पीएचडी के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर और एडमिशन टू पीएचडी के लिए there is a no upper age limit, no upper age limit. मतलब पीएचडी में एडमिशन के लिए भी अब कोई एज लिमिट नहीं है, मतलब आप कहीं पे कभी भी पीएचडी करना चाहे एग्जाम दे सकते हैं। फेलोशिप के लिए एज लिमिट है सिर्फ और सिर्फ, वो भी 35 साल लगभग सभी के लिए, और बेचारे दुखदारी वाले इंसान जो जनरल मेल है, ठीक है, अल्टीमेटली उन्हीं का जो है कुल मिला जुला के जो है वो बेड़ा गर्क हो जाता है, क्योंकि S OBC non creamy layer है, एससी एसटी है, पीडब्ल्यूडी है, वुमेन्स है, इवन जनरल वुमेन है तो भी काम चल जाएगा भैया, 25 साल मिल गया। सिर्फ और सिर्फ मिला जुला के ओबीसी क्रीमी लेयर और जनरल मेल, यही जो है तीस साल पे अटक जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है इनमें कोई लिमिट नहीं है, तो ये ध्यान रख ले कि किसमें क्या लिमिट है। ये कुछ मेजर चेंजेस है जो CSIR के इस बार के एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही अगर कुछ मेजर और चेंजेस नजर आते हैं, जैसा कि मैंने जितना स्क्रीन आउट किया है मुझे ये कुछ मेजर चेंजेस नजर आए, तो एक बार मैं चीजों को समअप कर दूं कि मैंने क्या आपको यहाँ पे बताया। तो मैंने यहाँ पे बताया आपको कि बेसिक तौर पे CSIR ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और CSIR ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसमें फॉर्म भरने की जो डेट है वो उन्होंने बता दी है कि भैया एक तारीख से फॉर्म का जो है भरने का डेट शुरू हो चुका है, इक्कीस तक आप फॉर्म भर सकते हैं और उसके बाद बाईस और तेईस तक मई तक आप जो है अपना जो है बेसिक तौर पे पेमेंट है, जो आपकी फीस है वो दे सकते हैं पेमेंट गेटवे से, जो भी आपका पेमेंट गेटवे आपको यूज करना है। उसके बाद करेक्शन विंडो पच्चीस से सत्ताईस के बीच में ओपन होगा और एग्जामिनेशन डेट जो रखा गया है वो पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस जून रखा गया है। इसके बाद दो स्पेसिफिक मेजर चेंजेस देखने को मिले। पहला कि जो कैटेगरी पहले सिर्फ जेआरएफ और एलएस की हुआ करती थी, इस बार कैटेगरी को वन टू थ्री करके बांटा गया है। Category one JRF, professor, assistant professor और पीएचडी तीनों के लिए एलिजिबल होंगे। कैटेगरी टू वाले बच्चे जो होंगे, क्वालिफाई करने वाले जो बच्चे होंगे वो जो है असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए एलिजिबल होंगे। कैटेगरी थ्री क्वालिफाई करने वाले बच्चे सिर्फ और सिर्फ पीएचडी एडमिशन के लिए एलिजिबल होंगे। कैटेगरी वन के लिए यानी जेआरएफ के लिए एज लिमिट तीस साल बढ़ा दी गई है, यानी दो साल बढ़ाई गई है आपके जनरल कैंडिडेट्स के लिए, और पांच साल का अनदर रिलैक्सेशन दिया गया है for the S C S T, OBC non creamy layer, PWD and women candidates. And there is a no upper limit, no age upper age limit for the assistant professor and as well as PhD admission. तो ये रही बेसिक इंफॉर्मेशन CSIR के बारे में। अगर कुछ जरूरत पड़ती है, कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताने में आपको झिझक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फटाफट टाइप कर लो, हम आपको जो है चैट में जवाब दे सकते हैं, या अगर कुछ बड़ा इशू हुआ तो वीडियो के थ्रू जुड़ के भी जवाब दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों तक पहुंचाइएगा और एक अच्छा सा प्यार भरा मैसेज भी आप टाइप कर सकते हैं। Thank you so much, will see you tomorrow and once again thank you so much for hundred K members. Bye bye.